सो गाइस, आज हम स्टार्ट करेंगे बायो सब्जेक्ट से, बायोलॉजी से। आप लोग एक दो को छोड़ करके बाकी सभी न्यू स्टूडेंट्स हैं, ठीक है ना। सभी को मैं बेसिक तरीके से आपका स्टार्ट करूंगी, बिल्कुल बेस से, क्योंकि आज फर्स्ट डे है। यदि आपसे आता है तो और आगे हम स्पीड में बढ़ेंगे, लेकिन स्टार्टिंग हम बिल्कुल बेस से करेंगे, ठीक है ना। और बायो का जो बेस है वो ये देखिए आप, बायोलॉजी फर्स्ट, इसे हम हिंदी में बोलेंगे जीव विज्ञान, ठीक है ना। अब सबसे फर्स्ट तो हमें इसका मीन्स पता होना चाहिए कि बायोलॉजी मीन्स क्या है, मतलब क्या है। हम जो सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, जो हमारे साइंस पोर्शन में जो बायोलॉजी सब्जेक्ट है, उसका मतलब क्या है, हमें क्या पढ़ना है उसमें। तो मालूम है सभी को कि बायोलॉजी में क्या पढ़ना है, क्या पढ़ना है बायोलॉजी में? क्या जीव जंतु पढ़ना है। जीव जंतु क्या होते हैं, जीव और क्या होते हैं जंतु। जीव और जंतु में सबसे मेजर डिफरेंस क्या है? जैसे आपने बोला जीव और जंतु, तो जीव क्या है और जंतु क्या है? हाँ, जीव और जंतु दोनों में बिल्कुल एक डिफरेंस है।
जीव वो जिसमें लाइफ हो और जंतु
बिल्कुल, जंतु मीन्स एनिमल है ना। जीव मतलब जीव में कोई भी आपका बैक्टीरिया, वायरस, प्लांट, फंगस कुछ भी हो सकता है। जीव बोले तो आपका कोई भी living organism, any type of living organism means unicellular और मल्टी सेलुलर। उसमें आपका एक बैक्टीरिया भी हो सकता है और उसमें आपका वायरस भी, वायरस तो आपका नॉन लिविंग और लिविंग दोनों में आपका आ, किया गया है, और आपका प्लांट, फंगस और एक आपका ह्यूमन भी आपका हो सकता है, समझ में? तो जीव वो है जिसमें बायोलॉजिकल प्रोसेस पाई जाती है, जिसमें बायोलॉजिकल एक्टिविटी बोले तो जैविक क्रियाएं, जैविक क्रियाएं होती हैं जिसमें आपकी ग्रोथ होती है, जिसमें आपका न्यूट्रिशन आपका पाया जाता है, मीन्स जो खाता पीता है, रेस्पिरेशन करता है, ठीक है ना, रिप्रोडक्शन करता है, एक्सक्रीशन करता है, ये सभी होती हैं जैविक क्रियाएं, बोले तो लिविंग ऑर्गेनिज्म। एनी ऑर्गेनिज्म या बोले तो many type of organism present many biological activity like this growth, respiration, digestion, excretion, ये सब आपकी क्या कहलाएंगे, बायोलॉजिकल एक्टिविटी कहलाएंगे। और जहां पर आपकी प्रेजेंट, ये किसमें है, जैसे हम में प्रेजेंट है, ये इसमें तो प्रेजेंट नहीं है, ये क्या है, नॉन लिविंग, और हम लोग क्या है, लिविंग। तो हम एक तरह से क्या बोल सकते हैं, कहीं भी मनुष्य को ना रख करके और भी कुछ चीजें हम प्लांट वगैरह और भी कुछ रख लें तो हम लोग एक तरह से उसे एक कॉमन वर्ड देंगे जीव। लेकिन स्पेशल जो कैटेगरी भी, जीवों की कैटेगरी भी डिवाइड की गई है, क्लासिफिकेशन में हम पढ़ते हैं, जिसमें से फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन हमारा स्पेशल फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं। तो उसमें हम पढ़ते हैं क्या, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगी, प्लांटी और एनिमेलिया, ठीक है ना। एनिमेलिया में जो भी आपके जीव आते हैं वो जंतु कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? हिंदी में जंतु और इंग्लिश में एनिमल, इसलिए उसको एनिमल किंगडम बोलते हैं। तो हम स्पेशल अपने को बोले तो हम लोग क्या हैं, जंतु हैं, बोले तो एनिमल में आएंगे। समझ में आए ना। तो ये है बायोलॉजी का मतलब होता है, मींस that हम बोले स्टडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है ना। स्टडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म बोले तो जीवों का अध्ययन करना ही आपका जीव विज्ञान या बायोलॉजी कहा जाता है। क्या है आपका? जीवों का, जीवों का अध्ययन, जीवों का अध्ययन हम यदि बोलें, अध्ययन को ही हम क्या बोलते हैं, जीव विज्ञान कहते हैं, जीव विज्ञान। समझ में है ना। स्टडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, क्या बोलेंगे हम, study of living, living organism is called the biology. Biology को यदि हम तोड़ना चाहें तो ऐसे दो वर्डों में तोड़ते हैं, बायो, ये हो गया बायो और ये आपका हो गया प्लस लॉजी। बायो मतलब हो, हो जाएगा आपका क्या, लिविंग, क्या हो जाएगा, लिविंग मतलब बोले तो जीवित वाले जीव, जहां जैव क्रियाएं प्रेजेंट है वो कहलाता है बायो, और लॉजी कहलाती है आपकी क्या, स्टडी। समझ में है ना। लिविंग स्टडी, लिविंग ऑर्गेनिज्म की स्टडी ही कहलाती है बायोलॉजी। समझ में आ गया ना। चलिए अब लिविंग नॉन लिविंग भी आपको मालूम हो गया है। नेक्स्ट देखते हैं हम, कोई डाउट हो, कोई भी यदि कहीं भी समझ में नहीं आए किसी को तो आप बिल्कुल पूछते जाना बीच में, ठीक है, क्वेश्चन करते जाना। अब बायोलॉजी में जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ये हमने लिखा living, living organism, living organism, ठीक है ना। बोले तो आपका जीवित जीव है ये, जीवित जीव में कोई भी हो सकता है। एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन कहाँ से होता है, एक जो जीव का निर्माण होता है वो कहाँ से होता है? जैसे हम लोग हैं, प्लांट हैं, और भी छोटे जीव हैं, कोई भी जीव है तो जीव का निर्माण सबसे पहले कहाँ से होता है? कहाँ से? कोशिका, सेल से, ठीक है ना। एक लिविंग सेल में सबसे पहली जो सबसे छोटा पार्ट आपका होता है वो होता है क्या, सेल, जिसे हम बोलते हैं हिंदी में कोशिका। समझ में आया ना। ये कोशिका भी होती है दो तरह की, ठीक है। कोशिका भी आपकी दो तरह की, एक ये फर्नीचर है आपका, यहाँ भी आपकी एक सेल है और हमारे अंदर भी एक सेल है, प्लांट के अंदर भी सेल है। दोनों सेलों में अंतर क्या है?
ये कौन सी वहां पर सेल है? डेड सेल, बोले तो आपकी मृत, मृत कोशिका। जैसे किसी भी प्लांट को कट दें हम, ये डेड हो जाएं तो बॉडी क्या हो गई? डेड हो गई। मतलब वहां जितनी भी बायोलॉजिकल एक्टिविटी होती है, जैविक क्रियाएं होती हैं, वो सब बंद हो जाती हैं। समझ में है ना? तो बंद हो गई तो सेल आपका क्या हो गया? डेड हो गया। तो सेल को हमने ऐसे बताया, एक होता है आपका डेड, ये हो गया डेड सेल, बोले तो मृत कोशिका, और एक होती है आपकी क्या? Living cell. Living cell, living cell आपकी ऐसी सेल रहेगी जो आपका इंटेक भी करेगी और आपका क्या करेगा, बाहर भी निकालेगा। मतलब ये जैसे वाटर, न्यूट्रिशन और भी है जो उपयोगी चीजें हैं वो आपकी अंदर भी लेती है, मटेरियल को ये अंदर भी लेती है और मटेरियल को ये बाहर भी निकालती है। तो जो कार्यशील है, वर्क कर रही है जो कोशिका, वो आपकी क्या कहलाएगी? जीवित कोशिका, बोले तो लिविंग सेल कहलाएगी। हमारी बॉडी में जो सेल पाई जाती है वो कैसी पाई जाती है? ये एक लिक्विड भरा रहता है, इसमें क्या भरा होता है? लिक्विड, जैसे हम बोलते हैं इसका कोशिका द्रव या साइटोप्लाज्म। तो साइटोप्लाज्म जहां प्रेजेंट है वो आपकी सेल क्या है? लिविंग सेल है। और जैसे ये आपकी एक प्लांट बॉडी है, इस प्लांट को हमने कट कर दिया, कट कर दिया, ये स्टेम हो गया। कुछ दिन आपका क्या हो गया, कट करने पर ना तो इसे कुछ नी, नीचे से इसे न्यूट्रिशन मिला, ना वाटर मिला, ना कुछ हुआ। धीरे धीरे इस सेल के अंदर जितनी भी ये सेल है, इस सेल के अंदर का जो भी साइटोप्लाज्म था वो श्रिंक हो गया, बिल्कुल सिकुड़ गया, सेल आपकी बिल्कुल सूख करके ड्राई हो गई। समझ में ना? तो ये सेल आपकी क्या हो गई? मृत कहलाई। तो इस तरह से सेल एक होती है डेड सेल। डेड सेल जिस आपकी ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट है वो आपका क्या कहलाएंगे? नॉन लिविंग। और जिसमें आपकी ये सेल, जिसमें आपका लिक्विड, आपका साइटोप्लाज्म आपका प्रोसेस में है, एक्टिविटी कर रहा है आपका, ठीक है ना, वो सेल आपकी क्या हो गई? लिविंग सेल। तो जितने भी आपके वर्क कर रहे हैं ऑर्गेनिज्म वो आपके क्या कहलाते हैं? लिविंग ऑर्गेनिज्म, क्योंकि उसमें क्या है, आपकी लिविंग सेल है। और जैसे आपके ये सब आपकी कटी हुई लकड़ी है, फर्नीचर है, ये आपका सूखी हुई आपकी सेल है, वो आपकी क्या कहलाएगी? डेड सेल कहलाएगी। समझ में आए ना? तो हमारे एक बायोलॉजी में मैनी टाइप ऑफ ब्रांच होती हैं। क्या होती है? Branch. Many type of branch है, जहां पर हम सेल की स्टडी करेंगे वो आपकी ब्रांच क्या कही जाएगी? साइटोलॉजी, बोले तो कोशिकीय विज्ञान। ये सबसे पहले आपकी बेसिक आपका टॉपिक है साइटोलॉजी। क्या है? साइटोलॉजी। आगे आपका और भी मिलेगा हिस्टोलॉजी, आपका फिजियोलॉजी। फिजियोलॉजी में एनिमल फिजियोलॉजी अलग है, आपका ह्यूमन फिजियोलॉजी अलग है, प्लांट फिजियोलॉजी अलग है, ठीक है ना। ऐसे आपकी बहुत सारी ब्रांच हैं जिसमें हम बायोलॉजी के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हमारी फर्स्ट ब्रांच जो आ रही है वो है आपकी साइटोलॉजी।
साइटोलॉजी बोले तो हम कोशिकीय विज्ञान, क्या बोलेंगे इसे? कोशिकीय विज्ञान। अब कोशिकीय विज्ञान का भी मतलब आपको समझ में आ रहा है कि ऐसी विज्ञान, ऐसी साइंस की विज्ञान की ऐसी ब्रांच जिसमें हम कोशिका के बारे में क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं। ठीक है, कोशिका क्या है, कोशिका कितने प्रकार की है, कोशिका के अंदर क्या-क्या पाया जाता है, ठीक है ना, उनके क्या कार्य हैं, कोशिका विभाजन कैसे होता है, ये कहना चाहिए डिटेल स्टडी ऑफ सेल, संपूर्ण अध्ययन, अ, जो आपका सेल का होता है वो आपका क्या कहलाता है, कोशिकीय विज्ञान, ठीक है ना। तो ये है आपका, इसे हम बोलेंगे कंप्लीटेड स्टडी या होल स्टडी ऑफ सेल, ठीक है ना, या हम बोले संपूर्ण अध्ययन, संपूर्ण अध्ययन, संपूर्ण अध्ययन करना किसका, कोशिका का संपूर्ण अध्ययन करना, ठीक है ना, कोशिका का, यहाँ हम लिख देंगे कोशिका का, कोशिका का संपूर्ण अध्ययन ही कहलाती है आपकी क्या, कोशिकीय विज्ञान, ठीक है। Whole study of cell is called the cytology. अब साइटोलॉजी में भी जब हम कोशिका के बारे में अध्ययन करेंगे तो सबसे पहले हमारी कोशिका या बोले तो आपका सेल ही आएगा। क्या आएगा? सेल। सबसे पहले ये आया आपका सेल वर्ड। अब हम बात करते हैं सेल की। सेल से हम इंट्रोडक्शन कराते हैं कि सेल क्या है। सेल आपको मालूम होगा, सेल किसे कहते हैं, क्या बोलिए, कोशिका किसे कहते हैं, सबको मालूम है, बोलिए कोशिका किसे कहते हैं? हाँ, अंग नहीं, अंग में थोड़ी है ये, अंग तो लीवर है, हार्ट है, किडनी है, ये कहलाते हैं अंग। सबसे छोटा इकाई, इकाई बोल सकते हैं, पार्ट भी नहीं बोले, पार्ट में भी बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, ठीक है ना। हम बोलेंगे कि जो जीवों की सबसे छोटी इकाई होती है, ठीक है ना, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हो, एनी लिविंग ऑर्गेनिज्म, चाहे प्लांट हो, फंगस हो, आपका एनिमल हो, कोई भी हो, सबसे छोटा पार्ट, या बोल सकते हैं basic unit of, uh, living organism. Living organism की सबसे छोटी यूनिट को, सबसे आधारभूत इकाई को हम क्या बोलते हैं, कोशिका कहते हैं, ठीक है ना। ये हम बोलेंगे small unit of, small unit of living, living organism, ठीक है ना। मतलब जीवों की, ये है जीव, ठीक है, कोई भी जीव लिख सकते हो आप, जीवों की सबसे छोटी इकाई, सबसे छोटी इकाई को हम क्या कहते हैं, कोशिका कहते हैं। कोशिका क्या है, सबसे छोटी इकाई, इसे हम बेसिक भी बोल सकते हैं, basic unit of living organism is called the सेल, ठीक है ना। या एक डेफिनेशन और बता सकते हैं हम कोशिका की, कोशिका को एक और डिफाइन कर सकते हैं, आपको एक और मिलेगी डेफिनेशन, कैसे देखना, ये लिख लिया है आपने, ये अब यहाँ से आपको लिखते जाना है, अपना नोट्स तैयार करते जाना है यहाँ से कि सेल से आपने साइटोलॉजी डाली और सेल आप डालेंगे कि small unit of living organism is called the cell, ठीक है ना। जीवों की सबसे छोटी इकाई को हम कोशिका कहते हैं या आधारभूत इकाई को हम कोशिका कहते हैं। एक डेफिनेशन और देखिए जो, अ, इससे बेस्ट है, सेल की एक डेफिनेशन और हम बता सकते हैं कि structural and functional unit of cell, जीवों की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को, ठीक है ना, structural, structural and functional, structural and functional unit of living organism, organism is called the, is called the cell, ठीक है। हिंदी में बोलेंगे संरचनात्मक, स्ट्रक्चर को बोलते हैं हम संरचनात्मक और फंक्शनल को बोलते हैं हम क्रियात्मक। संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को ही हम क्या बोलते हैं, कोशिका कहते हैं। जीवों की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को हम कोशिका कहते हैं। समझ में है ना? इसका मतलब भी समझ लीजिए, ये क्यों डेफिनेशन दी गई है, आपकी बेस्ट डेफिनेशन इसे क्यों बोला गया है, क्योंकि इसके द्वारा बहुत अच्छी तरीके से बताया गया है। लाइक दिस, ये हमारी क्या है, सबसे पहले क्या है, ये सेल है, एक सेल की स्ट्रक्चर है, सेल लिविंग सेल है, लिविंग सेल है तो ये आपका न्यूट्रिशन भी लेगा, न्यूट्रिशन लेगी तो आपकी जब भोजन पानी लेती है तो इसमें ग्रोथ होती है, बढ़ती है, ये सेल आपकी क्या हो गई, बढ़ गई, ठीक है, बढ़ करके पूरी मैच्योर हो गई। जब मैच्योर होती है तो इसमें डिवीजन भी होता है, ये आपकी एक सेल से दो सेल हो गई। अगेन आपकी ये सेल भी क्या करेंगी, ग्रोथ करेंगी, ठीक है ना, पूरी बायोलॉजिकल प्रोसेस करेंगी, जिसकी वजह से ये भी डिवाइड हो जाएँगी। जब ऐसे सेल आपकी विभाजन करती रहती हैं तो मैनी सेल का ऐसा ग्रुप बन जाता है, क्या बन जाता है, ग्रुप, ग्रुप ऑफ सेल। तो ग्रुप ऑफ सेल को ही हम क्या बोलते हैं, टिश्यू, जिसे हम हिस्टोलॉजी में बताएँगे, ये टिश्यू। और जब ऐसे कई टिश्यू, जैसे आपका टिश्यू टिश्यू मिलता है, ये टिश्यू टिश्यू मिल करके क्या बनाता है आपका ऑर्गन, क्या बनाता है, ऑर्गन बोले तो अंग। और जब ऑर्गन आपके एक सिस्टमेटिक आपके अरेंजमेंट, सिस्टमेटिक, सिस्टमेटिक पोजीशन में अरेंजमेंट आपके होते हैं, तो एक आपकी क्या बन जाती है, बॉडी, ठीक है ना। सिस्टमेटिक का मतलब है कि ऑर्गन आपके बहुत सारे ऑर्गन हैं, जैसे लीवर, किडनी, हार्ट, ठीक है ना, आपके लिम्स, फोर लिम्ब, हिंड लिम्स, ये सभी, तो ये कहीं भी ऊपर नीचे ऐसे नहीं हो सकते। सबसे पहले ये सिस्टमेटिक अरेंजमेंट होता है कि सबसे पहले क्या आएगा, तो पूरे ऑर्गन को कंट्रोलर आता है पहले हेड, पहले हेड आएगा, ठीक है ना, चेस्ट आएगा, एब्डोमेन आएगा, नेक्स्ट आपका लोअर पार्ट आएगा। तो ये सिस्टमैटिक अरेंजमेंट कहलाता है। और जब एक सिस्टमैटिक अरेंजमेंट हो जाएगा ऑर्गन का, तो आपकी ये क्या बन जाएगी, ये आपकी एक क्या बन जाएगी, ये ये बॉडी बन जाएगी। क्या बन जाएगी, ये बॉडी। और बॉडी में जब आपकी लिविंग सेल है, लिविंग टिश्यू है, लिविंग ऑर्गेनिज्म है, तो बॉडी क्या करेगी, वर्क करेगी। समझ में ना? इसलिए सेल क्या करती है, सेल स्ट्रक्चर भी बनाती है एक बॉडी की, सेल से ही बॉडी स्ट्रक्चर बनती है, और जब स्ट्रक्चर बन जाती है तो बॉडी में क्या होता है, वर्क होता है। इसीलिए इस डेफिनेशन को बोला गया है कि सेल क्या है, लिविंग ऑर्गेनिज्म की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट कही जाती है। क्लियर, समझ में आ गया ना? इसे रटने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल समझ में आ गया आपको, अपने वर्ड में भी आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे दो डेफिनेशन आपकी होती है सेल की, दो डेफिनेशन। यदि आप वो तो बिल्कुल बन जाएगी, इसे थोड़ा सा आप ध्यान रखिए, इसे जरूर आप देखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम, अब हम आते हैं सेल की डेफिनेशन। सेल को जो सबसे पहले आपका बताया है वो किसने बताया है सेल को? रॉबर्ट हुक ने। सबसे पहले उन्होंने डेड सेल को देखा था, एक प्लांट में सेल वॉल देखा था, और सेल वॉल के अराउंड जो स्ट्रक्चर थी वो आपकी एक सेल थी। सेल वॉल आपका डेड पार्ट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डेड, मृत, मृत भाग कहा जाता है। तो इन्होंने सेल वॉल या कि कहना चाहिए डेड सेल की सबसे पहले की थी। और ये आपका कितना, किस सेशन में किया था? 1665, 1665। ये आपका 1665 में आपके फर्स्ट साइंटिस्ट आते हैं Robert, Robert Hooke. Robert Hooke scientist आते हैं। इन्होंने सेल की डिस्कवरी की है। यदि आए कि कोशिका, बिल्कुल एसआई में नॉर्मल क्वेश्चन आपके आ सकते हैं कि कोशिका की खोज किसने की। अभी लेकिन ये कोशिका यदि आता है कोशिका की खोज किसने की तो, तो रॉबर्ट हुक ही बताना है। लेकिन यहीं पर आप, आपका लिख दिया कि डेड, डेड सेल की डिस्कवरी, डिस्कवरी ऑफ, ये लिख गया आपका discovery, discovery of dead cell, तो आपका रॉबर्ट हुक। और यदि ये नहीं भी लिखा है, डायरेक्ट लिखा है कि सेल की खोज की, तो यही आंसर लिखना। बट कहीं लिख दिया कि डिस्कवरी ऑफ लिविंग सेल, क्या लिख दिया? डिस्कवरी ऑफ, ये डिस्कवरी ऑफ लिविंग लगा दिया इसने, लिविंग, लिविंग सेल ये लिख दिया, तब आप रॉबर्ट हुक नहीं लिख सकते। क्या आएगा? ल्यूवेनहॉक, एंट वॉनी ल्यूवेनहॉक, ठीक है ना, उनका पूरा नाम है एंट वॉन ल्यूवेनहॉक। उन्हीं ने ही बैक्टीरिया की खोज की थी, ठीक है ना। और बैक्टीरिया कैसा होता है? लिविंग होता है। तो चाहे बोले तो बैक्टीरिया की खोज या कि बोले कि आपकी जीवित कोशिका की खोज किसने की, ये भी आपका आजकल क्वेश्चन पूछने लगा है कि जीवित कोशिका की खोज किसने की है, तो हम लिखेंगे एंट वॉन ल्यूवेन ल्यू, ल्यूविन, ल्यूविन हॉक, एंट वॉन ल्यूविन हॉक, या ल्यूविन हॉक करके भी वो आपके बोल सकते हैं, ल्यूविन हॉक, ठीक है। एंट वॉन ल्यूविन हॉक जो थे उन्होंने लिविंग सेल या इसी को हम बोल सकते हैं बैक्टीरिया, बैक्टीरिया सेल, क्योंकि बैक्टीरिया जीवित होता है इसलिए इसे लिविंग सेल भी बोला जाता है। कि बैक्टीरिया सेल की खोज या लिविंग सेल की खोज आपकी एंट वॉन ल्यूविन हॉक ने की थी, ठीक है ना। समझ में आया? चलिए लिख गया ये दो पॉइंट। नेक्स्ट हम देखते हैं, जब हम सेल के बारे में आपका आते हैं तो सेल के अब हम देखते हैं भाग, पार्ट, पार्ट ऑफ सेल, ये है पार्ट्स ऑफ सेल, बोले तो कोशिका के भाग, कोशिका के भाग, ठीक है ना। इसे हम कंपोनेंट भी बोल सकते हैं, अवयव, भाग भी बोल सकते हैं या अवयव, अवयव इसे हम बोल सकते हैं कंपोनेंट, कंपोनेंट, कंपोनेंट भी एक अवयव, मतलब किन किन पार्टों से आपका मिलकर के एक सेल का निर्माण होता है। तो ये आपका कंपोनेंट ऑफ सेल या कोशिका के अवयव आपके कौन कौन से हैं, तो ये देखिए ये बनी हुई है आपकी एक सेल, ये बनी हुई है आपकी सेल। अब बताइए मुझे कि कितने पार्ट दिखाई दे रहे हैं? तीन पार्ट, सभी को तीन ही दिख रहे हैं ना, ठीक है ना, तीन पार्ट दिख रहे हैं ना। हाँ, तो सेल के जो पार्ट हैं या जो अवयव हैं वो आपके कितने हैं? थ्री, थ्री पार्ट होते हैं। तीन पार्ट से आपकी सेल बनी हुई है। फर्स्ट पार्ट कौन सा है? कोशिका भित्ति, हाँ, और सेल वॉल भी उसी को बोलते हैं इंग्लिश में, कोशिका भित्ति या सेल वॉल एक ही चीज है। सेल मेम्ब्रेन, हाँ, साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस, ठीक है ना, ठीक है। अब देखिए जो आपकी ये बाहर लेयर बनी है, ये जो आपकी बाहर लेयर बनी है, वैसे ये सेल देखने पर कैसा प्रतीत होता है कि ये कौन सी सेल है?
सेल मेम्ब्रेन बाहर।
नहीं, आपका जो मैंने सेल का आपका जो ये सेल बनाई है, यदि हम पूछें कि इस सेल को आप फाइंड करिए कि ये किसकी सेल हो सकती है, तो लिविंग सेल तो है। जैसे आपके पांच प्रकार के जीव जंतु हमने बताया ना, एक बैक्टीरिया भी बताया हमने, ठीक है ना, हमने आपका फंगस भी बताया, प्रोटिस्टा भी बताया, एनिमल भी बताया, प्लांट भी बताया, ठीक है ना। तो यदि इस तरह आपकी सेल आपकी मिल जाए तो मोस्टली सबसे पहले आपको आंसर क्या देना चाहिए कि ये जैसे आपके फिगर बना करके भी आपके क्वेश्चन आने लगे हैं, ऐसी सेल बना दे और बोल दे कि इस सेल को आप समझिए कि ये किसकी सेल है, बताइए कि किसकी सेल है।
एनिमल सेल है। ये कैसी सेल है? एनिमल सेल है। ये आपकी एनिमल, इसे हम बोलेंगे एनिमल सेल, एनिमल सेल है। ये मतलब हमारी सेल है, या कि किसी भी कुत्ता, बिल्ली, गाय, बकरी, भेड़, बकरी, जो भी आपके जीव जंतु होते हैं, फिश, रेप्टाइल्स, कोई भी हो सकते हैं, ये एनिमल कहलाते हैं। तो ये एनिमल की सेल, एनिमल सेल की स्पेशल क्वालिटी है कि इसकी सेल जो होती है वो आपकी या तो राउंड या कि फिर ओवल, अंडाकार, या तो अंडाकार होगी या गोलाकार होगी, ठीक है ना। बाकी और जैसे बैक्टीरिया वगैरह की होती है, बैक्टीरिया की सेल आपकी कई रूपों में होती है, उसमें राउंड तो आ, मिलता है, कोकस वगैरह में उसमें भी मिलता है, ठीक है ना। लेकिन खासकर स्पेशल के शेप को लेकर के जीवों को स्पेशली हम दो हायर ऑर्गेनिज्म में दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, एक प्लांट और एक एनिमल। तो जब प्लांट और एनिमल में हम डिफरेंस पढ़ते हैं तो सबसे पहले फर्स्ट डिफरेंस यही होता है कि जो एनिमल की सेल है वो राउंड या कि ओवल है, और जबकि प्लांट की जो होती है वो कैसी होती है, प्लांट सेल का शेप कैसा होता है, आयताकार, ठीक है, आयताकार या कि आपका षटकोणीय, बोले तो रेक्टेंगल, बोले तो रेक्टेंगल शेप कैसी होती है, ब्रिक्स, जैसे अपनी ईंट होती ना, तो ईंट के आकार की ब्रिक्स शेप या कि रेक्टेंगुलर शेप और या कि आपका हेक्सागोनल शेप होती है। तो ये हम बता रहे हैं आपकी एनिमल सेल, और एनिमल सेल में सबसे फर्स्ट पार्ट सेल का ये सबसे फर्स्ट पार्ट है, ये आपका सबसे फर्स्ट पार्ट है, ये अंदर आपका क्या है, ये सेकंड पार्ट है, और ये आपका क्या है, आपका ये थर्ड पार्ट है। और न्यूक्लियस के अंदर भी अभी मटेरियल आपका भरा जाएगा, मेन जेनेटिक मटेरियल जो होता है ये सब ये आपका भरा जाएगा। जो आपका ये फर्स्ट पार्ट है जिसे आपने नाम बताया, क्या बताया, सेल वॉल, और आपका क्या बताया, सेल मेम्ब्रेन। तो चूंकि एनिमल है तो सेल वॉल तो होगी नहीं, ठीक है, एनिमल में सेल वॉल पाई नहीं जाती, सेल मेम्ब्रेन पाई जाती है। तो यहाँ हम, यहाँ अब हम बात कर दें कि ये इसे हटा दो, इसे दिमाग से हटा दो, मतलब किसी भी जीव की अब आपकी ये समझ लीजिए कि सेल, ये प्लांट भी कोई भी आपकी सेल होता है, तो किसी भी सेल में तीन पार्ट होते हैं। फर्स्ट पार्ट आपकी जो कहलाती है outer covering, outer covering of cell is called the, हम क्या बोलेंगे, सेल बाउंड्री। क्या बोलेंगे, सेल बाउंड्री। और चूंकि ये सेल बाउंड्री जो होती हैं, सेल बाउंड्री होती है कितने टाइप की, तीन टाइप की। एक आपने बताया सेल वॉल जो कि प्लांट में पाई जाएगी, वो भी सेल के चारों तरफ होती है, वो भी सेल बाउंड्री कहलाएगी। दूसरा आपका ए, ए, एनिमल या कि प्लांट या कि हम बोले कोई भी जीव में आपकी दूसरी जो लेयर पाई जाती है उसे हम क्या बोलते हैं, सेल मेम्ब्रेन। और एक तीसरी मेम्ब्रेन होती है जिसे हम बोलते हैं ग्लाइकोकैलेक्स, ठीक है ना। ये देखना, ये जो बाउंड्री है, ये जो बाउंड्री, ये आपकी जो बाउंड्री है, ये बाउंड्री ऐसे तीन होती है, ये फर्स्ट, ये आपकी सेकंड और ये आपकी ऐसे थर्ड, ऐसे तीन बाउंड्री होती हैं। तीन आपकी बाउंड्री पाई जाती है किसी भी सेल में, तीन बाउंड्री, मतलब कि हर सेल में तीन नहीं होंगी, प्लांट में जैसे दो हैं, दो हमारे में, लेकिन बाउंड्री तीन होती हैं। एक बाउंड्री को हम क्या बोलते हैं? Cell wall. एक बाउंड्री को हम क्या बोलते हैं? सेल मेम्ब्रेन, जिसे हम कोशिका झिल्ली बोलते हैं हिंदी में, इसे हम कोशिका भित्ति बोलते हैं। और जो तीसरी बाउंड्री है इसे हम बोलते हैं ग्लाइको, ग्लाइकोकैलेक्स, ठीक है ना, ग्लाइकोकैलेक्स, ग्लाइको, ये देखना इसमें, ये आपका फर्स्ट मैंने क्या बताया है? सेल वॉल, सेल वॉल, दूसरा क्या बताया मैंने? सेल मेम्ब्रेन, और थर्ड क्या बताया मैंने? ग्लाइकोकैलेक्स। ये है आपका ग्लाइकोकैलेक्स, ठीक है ना। ये तीन आपकी लेयर होती हैं। इन तीनों लेयर को कॉमन रूप से हम क्या बोलते हैं? सेल बाउंड्री। क्या बोलते हैं? Cell boundary. तो यहाँ हम नेम ये फर्स्ट को जो ये फर्स्ट पार्ट हमने लिखा है इसे हम बोल सकते हैं क्या? सेल, सेल बाउंड्रीज, बाउंड्रीज लिख देंगे, क्योंकि तीन है तो सेल बाउंड्रीज। ये सेल बाउंड्रीज अब एनिमल में हो सकती हैं आपकी कौन कौन सी? सेल मेम्ब्रेन और ग्लाइकोकैलेक्स। प्लांट में होंगी आपकी सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन। समझ में आया ना? सेकेंड आपका आता है inside of cell boundary present है आपका ये लिक्विड। ये आपका क्या है? लिक्विड, जिसमें ये लिक्विड है और कुछ कुछ सॉलिड चीजें भी आपके जो सेल ऑर्गन होते हैं जिसे हम कोशिकांग कहते हैं वो भी आपके यहीं पाए जाते हैं, ठीक है। तो inside of cell membrane and outside of nuclear membrane, ये आपका न्यूक्लियस है बीचों बीच और ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहलाएगी। ये क्या कहलाएगी? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, बोले तो केंद्रक झिल्ली। तो केंद्रक झिल्ली के बाहर और कोशिका झिल्ली के अंदर जो आपका ये लिक्विड पाया जा रहा है, ये देखना, ये, ये आपका जो लिक्विड पाया जा रहा है, ये ब्लू कलर का ये जो मैंने आपका ये बताया इसमें, तो इसे हम सेकंड पार्ट बोलेंगे और सेकंड पार्ट को हम क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म। क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म। समझ में आया ना? ये देखिए ये सेल मेम्ब्रेन है, तो सेल मेम्ब्रेन के अंदर और ये आपका केंद्रक है, तो केंद्रक झिल्ली के ये बाहर, अब ये बीचों वा, बीच वाला जो आपका एरिया है, ये बीच वाला एरिया, ये, ये बीच वाला एरिया जो आपका ये कहलाएगा, ये बीच वाले एरिया में जो आपका ये भरा जाएगा वो क्या कहलाएगा आपका? साइटोप्लाज्म। क्या कहलाया जाएगा? साइटोप्लाज्म या कोशिका द्रव। तो ये ब्लू कलर का जो मैंने बताया इसे हम बोलेंगे सेल का सेकंड पार्ट। समझ में आया ना?
अब बिल्कुल centre of the cell, cell के बिल्कुल बीचों बीच जो आपका पाया जा रहा है वो आपका क्या कहलाएगा? वो आपका कहलाएगा, क्या कहलाएगा? ये, ये केंद्रक, ये केंद्रक झिल्ली हो गई, फिर आपका ये केंद्रक द्रव हो गया, इस केंद्रक द्रव में डीएनए, आरएनए, ठीक है ना, न्यूक्लियोलस, ये सब पाए जाते हैं। तो ये हो गया इसका थर्ड पार्ट, ये थर्ड पार्ट कहलाएगा जिसे हम बोलेंगे न्यूक्लियस। तो इस तरह सेल के तीन पार्ट होते हैं। कितने पार्ट होते हैं? सेल का निर्माण तीन भागों से होता है। कितने भागों से? तीन भागों से। कौन कौन सा? फर्स्ट पार्ट क्या है? सेल बाउंड्री। सेकेंड पार्ट क्या है? साइटोप्लाज्म। और थर्ड पार्ट क्या है आपका? केंद्रक। समझ में आ गया, ठीक है ना। तो ऐसे ये मैंने आपको बताए कि सेल के आपके तीन पार्ट होते हैं। ये है पार्ट ऑफ सेल तीन। अब जैसे आपके पार्ट ऑफ सेल के, ये सेल के ये जो थ्री पार्ट मैंने आपके बताए हैं, ऐसे बना लेंगे। एक है आपका क्या? सेल बाउंड्रीज, सेल बाउंड्रीज बोले तो कोशिकीय परतें जो कहलाती हैं, ठीक है ना। और एक होता है आपका क्या? साइटोप्लाज्म, ठीक है। और एक होता है आपका क्या? न्यूक्लियस। क्लियर? तीन भाग ही बताए मैंने। सेल तीन भागों से तीन भागों में टूटती है और तीन ये पार्ट मिल करके एक आपकी लिविंग सेल का निर्माण करते हैं। समझ में आया ना? सेल बाउंड्री में मैंने आपके तीन नाम बताए हैं। फर्स्ट नेम क्या बताया मैंने? सेल वॉल। ये लिख दिया मैंने सेल वॉल, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं कोशिका भित्ति। हिंदी में भी आप लिखते जाना, जो हिंदी वाले हो परेशान मत होना। ये हो गया आपका कोशिका भित्ति बोलते हैं इसे हम, कोशिका भित्ति। ये कोशिका भित्ति कहलाएगी, ठीक है ना, कोशिका भित्ति। दूसरा कहलाएगा आपका सेल मेम्ब्रेन। इसके और भी नाम हैं। सेल मेम्ब्रेन को हम बायो मेम्ब्रेन भी बोलते हैं, यूनिट मेम्ब्रेन भी बोलते हैं, ठीक है ना, प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी बोलते हैं, उसी के नाम है। तो ये सेल मेम्ब्रेन, इसे हिंदी में हम बोलते हैं कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली। क्लियर? नेक्स्ट हम बता रहे हैं ग्लाइकोकैलेक्स, जो आपने अभी तक नहीं सुना होगा, ये भी आपकी एक परत होती है जिसे हम बोलते हैं ग्लाइकोकैलेक्स, ग्लाइकोकैलेक्स, ठीक है ना। ये ग्लाइकोकैलेक्स ये केवल एनिमल में पाई जाती है, हमारी सेल में पाई जाती है ये। ये इस तरह से सेल बाउंड्री, जो सेल का फर्स्ट पार्ट है, तीन भागों में बटा होता है, तीन टाइप की होती है। जो सेल वॉल है ये आपकी, यहाँ आप एक लिख सकते हैं फॉर एग्जाम्पल में कि ये सेल वॉल पाई किसमें जाती है, किसमें किसमें पाई जाती है। तो किसमें किसमें पाई जाती है सेल वॉल, किसमें पाई जाएगी? प्लांट। और दूसरा एनिमल में क्यों पाई जाएगी बताइए सेल वॉल? एक तो प्लांट में पाई जाती है और दूसरा बैक्टीरिया। ये आप जैसे आ जाए कि सेल वॉल किसमें पाई जाती है, तो प्लांट तो आपको पता है, लेकिन प्लांट ऑप्शन ही ना रहे, प्लांट ऑप्शन ही ना रहे और पूछे कि सेल वॉल किसमें पाई जाती है, उसमें आपका लिख दिया कोकस, डिप्लोकोकस, तो जो कि एक बैक्टीरिया है, तो बैक्टीरिया नाम है, तो बैक्टीरिया में सेल वॉल पाई जाती है, समझ में है ना।
रहती है और बैक्टीरिया की जो सेल रहती है उसमें क्या
उनमें बहुत बड़ा डिफरेंस है। जो बैक्टीरिया आपकी सेल है वो प्रोकैरियोटिक सेल है और जो एनिमल सेल है वो यूकैरियोटिक सेल है। प्रोकैरियोटिक मतलब अविकसित कोशिका, जिसमें कोई सेल ऑर्गन नहीं पाए जाते हैं, जिसमें सिंगल डीएनए शुरुआती अवस्था में होता है, जिसका न्यूक्लियस डेवलप नहीं है, वो आपकी अविकसित कोशिका। तो बैक्टीरिया में अविकसित टाइप का होता है, इसीलिए तो इसका ग्रोथ नहीं हो पाई ना ज्यादा, वो सिंगल सेल का ही रह गया, समझ में है ना। और जो हम लोगों की सेल है वो आपकी यूकैरियोटिक सेल है, इसलिए हमारी सेल में ज्यादा वर्क होते हैं, हम विकसित जीव में आते हैं और वो अविकसित जीव में आता है, समझ में आया। तो यहाँ एग्जाम्पल आप बिल्कुल छोटे में लिख लेंगे कि जो आपका यदि कोई पूछे कि सेल वॉल किसमें पाई जाती है, तो एक तो प्लांट्स, ठीक है ना, प्लांट्स में पाई जाती है ये प्लांट्स एंड बैक्टीरिया। बैक्टीरिया को हिंदी में हम जीवाणु बोलते हैं। जितने भी बैक्टीरिया होते हैं उनमें सेल वॉल या कोशिका भित्ति पाई जाती है। क्लियर। अब बात करते हैं हम सेल मेम्ब्रेन की, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं कोशिका झिल्ली। तो कोशिका झिल्ली के क्या एग्जाम्पल हैं, किसमें पाई जाएगी कोशिका झिल्ली? एनिमल में पाई जाएगी और प्लांट और सभी में पाई जाती है। प्लाज्म, प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही एक ऐसी मेम्ब्रेन है जो यूनिवर्सल मेम्ब्रेन कही जाती है। बोले चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे वो आपका अमीबा हो, चाहे वो आपका कोई फंगस हो, चाहे प्लांट हो, चाहे एनिमेलिया हो, आपका आए कि ऐसी कौन सी परत है जो सर्वव्यापी है, सब जगह है आपकी पाई जाती है। यूनिवर्सल मेम्ब्रेन किसे कहते हैं? तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन आपकी यूनिवर्सल मेम्ब्रेन कहलाती है। ये ऑल ऑर्गेनिज्म में, ये हम बोलेंगे ऑल ऑर्गेनिज्म, सभी जीवों में, इसलिए हम इसे यूनिवर्सल मेम्ब्रेन कह सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? यूनिवर्सल मेम्ब्रेन हर जगह आपकी पाई जाएगी, चाहे वो प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म हो और चाहे वो यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म, सभी में आपकी पाई जाएगी। समझ में आया ना? जो आपकी ये है ग्लाइकोकैलेक्स, ग्लाइकोकैलेक्स का एग्जांपल यदि हम दें तो ग्लाइकोकैलेक्स ओनली प्रेजेंट होती है किसमें? एनिमल में। इसे हम बोलेंगे एनिमल में। आपने कभी एनिमल का डायग्राम पढ़ा होगा तो डायरेक्ट आपने पढ़ा होगा कि सेल मेम्ब्रेन आपकी पढ़ी है, पढ़ी है ना? कोई भी आपने ये ऐसे हमारी सेल बनी होती है तो सेल मेम्ब्रेन ये हमारी ये सेल बनी है तो इसे हम डायरेक्ट फर्स्ट लिख देते हैं ऐसे आपका सेल मेम्ब्रेन।
लिख देते हैं ना, बुकों में भी हमें मिलता है ऐसा। लेकिन आप डिटेल से थोड़ी हायर लेवल पर जाएंगे तो सेल मेम्ब्रेन की भी प्रोटेक्शन के लिए एक बिल्कुल आपकी पतली लेयर आपकी पाई जाती, बिल्कुल थिन लेयर आपकी पाई जाती है जो सेल मेम्ब्रेन को प्रोटेक्ट करती है। इसे हम बोलते हैं क्या? ग्लाइकोकैलेक्स, ग्लाइकोकैलेक्स बोलते हैं। इसे हम एनिमल सीमेंट के नाम से जानते हैं। ग्लाइकोकैलेक्स को क्या कहा जाता है? Animal cement. ये ग्लाइकोकैलेक्स एनिमल में पाई जाती है, इसे एनिमल सीमेंट भी कहते हैं। ये प्रोटेक्शन करता है किसकी? सेल मेम्ब्रेन की। जैसे ये हमारी सेल मेम्ब्रेन है, ये सेल मेम्ब्रेन है, तो सेल मेम्ब्रेन के बाहर आपकी एक बिल्कुल पतली परत पाई जाएगी, ये बिल्कुल पतली परत पाई जाएगी जो कि सेल मेम्ब्रेन की सुरक्षा करने का कार्य करती है। ये सेल मेम्ब्रेन की सुरक्षा करने का कार्य करती है, जिसे हम बोलते हैं क्या? ग्लाइकोकैलेक्स। ग्लाइकोकैलेक्स समझ में आया ना? इसे हम एनिमल सीमेंट भी कहते हैं। ये ना तो प्लांट में पाई जाएगी, ना बैक्टीरिया में पाई जाएगी, ना फंगस में पाई जाएगी, केवल एनिमल में पाई जाएगी। एनिमल में चाहे वो फिश हो, चाहे फ्रॉग हो, चाहे कोई पक्षी हो, चाहे ह्यूमन हो, कोई भी आपका जीव जंतु हो, सभी में आपकी ये ग्लाइकोकैलेक्स सेल मेम्ब्रेन के ऊपर पाई जाती है, जो सेल मेम्ब्रेन की सुरक्षा करने का कार्य करती है। क्लियर? ठीक है। अब देखिए सेल बाउंड्री आपको समझ में आ गई, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं किसकी? साइटोप्लाज्म की। साइटोप्लाज्म जो कि आपका कैसा है? सेमी लिक्विड मटेरियल में। कैसा है? सेमी लिक्विड मटेरियल में। यहाँ आपका थर्ड पार्ट क्या है? न्यूक्लियस। न्यूक्लियस जिसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं? केंद्रक। आपका बिल्कुल श्योर क्वेश्चन आपका ऐसा पूछा जा सकता है कि कोशिका का सबसे मुख्य भाग कौन सा है या मुख्य कंपोनेंट कौन है, तो कौन है? केंद्रक है। या सबसे बड़ा कंपोनेंट, सबसे बड़ा भाग या सबसे बड़ा कंपोनेंट कौन है, तो भी हम क्या लिखेंगे? डायग्राम देखो, ये बना, ये आपका सेल बाउंड्री फर्स्ट पार्ट है, फिर आपका ये साइटोप्लाज्म है और फिर आपका ये न्यूक्लियस। और पूछ दिया कि write the large part of cell, cell का सबसे बड़ा भाग लिखिए, तो क्या लिखेंगे आप? केंद्रक। अब देखोगे आकार में, यदि आप देखोगे तो आकार में बोलोगे कि देखने पर कौन सा लग रहा है, आपकी सेल बाउंड्री आपकी बड़ी लग रही है, लग रही ना। लेकिन यहाँ जो पूछा जाता है क्वेश्चन कि सेल का कोशिका, कोशिका का सबसे बड़ा भाग लिखिए, वो पूछा जाता है फंक्शन बेस पर। किस बेस पर?
फंक्शन बेस पर। और यदि आपने वहां पर लिख दिया सेल बाउंड्री तो गलत हो जाएगा। आपको यदि पूछा जाए कि कोशिका का सबसे बड़ा भाग बताइए तो आपको केंद्रक ही लिखना है। और यदि क्वेश्चन आए कि आकार के आधार पर, आकार के आधार पर कोशिका का सबसे बड़ा भाग लिखिए, तब आपको केंद्रक नहीं लिखना है, तब फिर सेल बाउंड्री लिखना है। आकार यदि लिखा रहे साइज, साइज बेस पर, तब आपको डायरेक्ट साइज वाइज कुछ नहीं लिखा है, सीधे लिखा है कि कोशिका का सबसे बड़ा भाग बताइए, तो आपको केंद्रक ही लिखना है। समझ में आ गया? ठीक है, क्योंकि फंक्शन उसका सबसे बड़ा है। केंद्रक यदि ना हो, विदाउट न्यूक्लियस, ये जैसे ये, ये सेल है, ये साइटोप्लाज्म है, बट न्यूक्लियस एब्सेंट है, तो ये सेल आपकी क्या हो जाएगी? डेड। क्या कही जाएगी? डेड सेल कही जाती है। कुछ अपवाद ऐसे हैं कि कुछ सेल में न्यूक्लियस नहीं होता, लेकिन फिर भी वो जीवित आपकी पाई जाती है। क्यों? क्योंकि कुछ सेल आपकी ऐसी सेल से घिरी होती हैं जिनमें न्यूक्लियस पाया जाता है। जैसे आपका ये सेल में न्यूक्लियस है, ये पड़ोसी कोशिकाएं कहलाएंगी, ठीक है ना। तो इन पड़ोसी कोशिकाओं का केंद्रक एक तो इस सेल को भी नियंत्रित रखता है और आपकी इस सेल का भी नियंत्रण इस ये कोशिका करती है। जैसे हमारी रेड सेल है, आरबीसी सेल, आरबीसी सेल में केंद्रक नहीं होता है, लेकिन फिर भी वो जीवित कोशिका कही जाती है। क्यों? क्योंकि डब्ल्यूबीसी का केंद्रक हमारी आरबीसी सेल को क्या करता है? कंट्रोल करता है। जैसे प्लांट में आपकी फ्लोएम एक आती है, फ्लोएम आपका टिश्यू, फ्लोएम में आपकी जो सीप्स चलनी कोशिकाएं होती हैं वो कैंपेनियन सेल द्वारा कम, कंट्रोल की जाती हैं। समझ में? तो ऐसे एक दो अपवाद हैं कोशिकाओं के कि जिनमें केंद्रक नहीं होता लेकिन फिर भी वो जीवित कही जाती हैं। क्यों? क्योंकि वो ऐसी पड़ोसी कोशिकाओं से घिरी हैं कि जिनका केंद्रक उस कोशिका का क्या करता है? नियंत्रण करता है, इसलिए वो जीवित हैं। समझ में ना? ये सेम किसी कोशिका का जो केंद्रक है ये उसी तरह है जैसे हमारी बॉडी में हमारा ब्रेन है। समझ में ना? अब पूरी बॉडी सही सलामत है और यदि ब्रेन को निकाल फेंके तो क्या बॉडी जीवित मानी जाएगी? नहीं मानी जाएगी ना। आपने देखे ना कि ब्रेन हेमरेज हो जाता है, ब्रेन फेल हो जाता है आपका, तो वो जीवित नहीं माने जाते। फिर उस बॉडी के ऑर्गन डोनेट करने लगते हैं अपन। होते ना, कोमा वोमा में चला गया, ब्रेन हेमरेज हो गया, तो बोलते हैं कि उसने अंगदान। क्यों? क्योंकि ब्रेन क्या करता है, पूरी बॉडी का कंट्रोल करता है, पूरे लीवर को भी वही चलाता है, हार्ट को भी वही चलाता है, किडनी को भी वही चलाता है। जितनी भी क्रियाएं जैविक हो रही हैं वो इसके नियंत्रण पर हो रही है। अब जैसे कुछ पागल लोग होते हैं, होते हैं ना मेंटल बिल्कुल, मतलब जिनको शुरू से ही मतलब, तो उनकी देखो क्या दशा है।
क्या वो एक सही हमारे जो एक सोशल समाज है उसमें रखने लायक होते हैं? नहीं होते ना। उनको हम बिल्कुल अपने से अलग ही रखते हैं कि नहीं रखते? उनको कहीं मेंटल हॉस्पिटल में जाकर के एडमिट करवा देते, क्योंकि वो बॉडी कोई काम की नहीं आपके रहेगी तो और आपका एटमॉस्फेयर खराब करेगी। तो ब्रेन जिसका नहीं है, ब्रेन जिसका फेल है, वो बॉडी आपकी डेड में ही आपकी आती है, वो बॉडी कोई काम की नहीं होती है। समझ में ना? सेम इसी तरह यदि सेल में ये केंद्रक नहीं हो तो जितनी भी सेल के अंदर क्रियाएं होनी है वो क्रियाएं आपकी क्या हो जाएंगी, नहीं होंगी, रुक जाएंगी, इसलिए वो सेल आपकी डेड में आ जाती है। लिक्विड भले आपका प्रेजेंट हो बट यदि आपका उसमें क्या नहीं है, क्या नहीं है, न्यूक्लियस नहीं है, तो without nucleus cell is called the dead. But exceptionally some cells like this RBC and आपका फ्लोएम की जो सीव सेल्स हैं वो विदाउट न्यूक्लियस होते हुए भी आपकी क्या है, लिविंग सेल आपकी कही जाती हैं, क्योंकि वो नेबर्स सेल जैसे आपका डब्ल्यूबीसी या कैंपेनियन सेल, फ्लोएम को देखें तो कैंपेनियन सेल से कंट्रोल होती है। समझ में आ गया ना? तो ऐसे आपका ये होता है। तो ये मैंने आपका बताया। तो यहाँ आपका मैं बता रही हूँ अभी आपका ये, ये आपका क्वेश्चन आ सकता है, ये मेन पार्ट है आपका, मेन क्वेश्चन यहाँ से ये बन रहा है कि write the large part of nucleus, तो आपको लिखना है न्यूक्लियस ही, या कोशिका का सबसे मुख्य भाग मेन पार्ट ऑफ सेल भी, तो आपको क्या लिखना है, न्यूक्लियस, क्योंकि जो सेल का एक डिवीजन होता है, एक सेल की जो उत्पत्ति होती है वो इसके अंदर जो भरा है जेनेटिक मटेरियल, जो डीएनए भरा है वो इसी के कारण आपकी होती है। यदि डीएनए ना हो तो सेल का निर्माण ही ना हो। एक सेल का निर्माण करने के लिए डीएनए जरूरी होता है। समझ में आ गया, जो कि न्यूक्लियस के अंदर है, इसलिए न्यूक्लियस आपका मेन पार्ट है। क्लियर? देखिए यहाँ हम बात करते हैं साइटोप्लाज्म की। यह है साइटोप्लाज्म। तो साइटोप्लाज्म को हम दो पार्ट में तोड़ते हैं। जैसे ये आपका ये सेल है, तो सेल में देखो कुछ कुछ चीजें मैं सॉलिड भी बना रही हूँ ऐसे, ये सॉलिड चीजें भी आपका ये ऐसे बना दिया मैंने, और ये आपका लिक्विड भी बना दिया मैंने, ये लिक्विड। तो लिक्विड और सॉलिड, ये है आपका लिक्विड, लिक्विड प्लस सॉलिड, ये आपका सॉलिड। बोले तो तरल और ठोस, तरल और ठोस को एक स्पेशल नाम देते हैं, क्या क्या नाम देते हैं? नॉर्मली लैंग्वेज में तो सेमी सॉलिड बोल सकते हो, एक केमिस्ट्री लैंग्वेज में आए तो इसे हम बोलते हैं कोलाइडी सॉल्यूशन। क्या बोलते हैं? कोलाइडी। जैसे रेत और पानी, उसमें घुलेगी तो नहीं ना रेत, रेत नीचे आपकी सेटल हो जाएगी, पानी ऊपर ऊपर। तो कहना चाहिए जहां सॉलिड और लिक्विड दोनों आपके साथ साथ हों, वो एक तरह से सेमी सॉलिड, अर्ध तरल अर्ध ठोस, या कि हम कोलाइडी सॉल्यूशन भी बोल सकते हैं उसे। तो जो साइटोप्लाज्म का नेचर है वो कैसा है, सॉलिड और लिक्विड दोनों तरह का होने के कारण इसे हम कोलाइडी सॉल्यूशन भी बोल सकते हैं। समझ में है ना?
अब देखना, जो आपका लिक्विड होता है, लिक्विड आपका होता है वो कहलाता है हेलोप्लाज्म। क्या कहलाता है? हेलोप्लाज्म। लिक्विड को, ये आपका लिक्विड, लिक्विड जो होता है वो हेलोप्लाज्म, और जो सॉलिड होता है, सॉलिड होता है उसे हम बोलते हैं ट्रोफो, ट्रोफोप्लाज्म। क्या बोलते हैं? ट्रोफोप्लाज्म। हेलोप्लाज्म और ट्रोफोप्लाज्म यदि वर्ड आ जाए कि हेलोप्लाज्म क्या है और ट्रोफोप्लाज्म क्या है, तो परेशान मत होना, ये साइटोप्लाज्म के ही आपके दो नाम दिए गए हैं। साइटोप्लाज्म को दो भागों में बांटा गया है, एक लिक्विड जो होता है उसे हम बोलते हैं हेलो, क्या बोलते हैं? एच ए लिखा है, हेलोप्लाज्म। हेलोप्लाज्म जिसमें बिल्कुल तरल पानी जैसा पदार्थ होता है। और जो ये ऑर्गन बने हैं, सेल ऑर्गन, जैसे Golgi body, E R, mitochondria, ribosome, ये सब कैसे होते हैं? सॉलिड। तो जो सॉलिड सॉलिड सेल ऑर्गन होते हैं जो, उनको हम बोल सकते हैं ट्रोफो, क्या बोल सकते हैं? ट्रोफोप्लाज्म। ट्रोफोप्लाज्म जो सॉलिड ऑर्गन होते हैं उनको हम बोलते हैं ट्रोफोप्लाज्म। ट्रोफोप्लाज्म में और भी हम खाने पीने की चीजें, जैसे यदि सेल ने आपका ये प्रोटीन लिया, फैट लिया, ठीक है ना, कुछ भी ऐसे सॉलिड चीज जब सेल के अंदर आती है तो वो भी ट्रोफोप्लाज्म ही कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ट्रोफोप्लाज्म। और यदि सेल के अंदर पानी गया, चाय गया, मिल्क गया, जूस गया, तो वो आपका किसमें आएगा? हेलो में आएगा। समझ में आ गया? तो इस तरह से ये एक सेल का क्लासिफिकेशन मैंने आपको समझाया है ग्राफिकली फॉर्म में कि सेल बाउंड्री, साइटोप्लाज्म और आपका न्यूक्लियस। क्लियर? अब हम बात करते हैं type of the cell. Type of the cell, ये है type of the cell. Cell के प्रकार, कोशिका के प्रकार, इसे हम बोलेंगे कोशिका के प्रकार। कोशिका कितने प्रकार की होती है? कोशिका कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की। कौन कौन सी? ये और, और कौन? प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। प्लांट सेल और एनिमल सेल नहीं बोलना है, ठीक है ना। कोशिका कोई अभी किसी के मन में होगा कि एक कोश की और बहुकोश की, ऐसा भी हो सकता है किसी के मन में आंसर हो, तो वो भी नहीं बोलना। यदि सीधे से क्वेश्चन आता है कि कोशिका कितने प्रकार की होती है, तो ऐसे नंबर वाइज लिखा रहता है ऑप्शन में, एक, दो, तीन और चार ऐसा लिखा है, तब तो आप इसमें लगा दोगे तो तो सही है। लेकिन नाम के रूप में यदि पूछ लिया कि कोशिका के प्रकार लिखिए, और एक ऑप्शन में लिखा है एक कोश की और बहुकोश की, दूसरा लिखा है प्लांट सेल, एनिमल सेल, ठीक है ना, थर्ड लिखा है आपका आ, ये आ, क्या बोलते हैं, प्रोकैरियोटिक, यूकैरियोटिक, ठीक है ना, और एक लिखा है डेड सेल और आपकी लिविंग सेल। अब आपको कौन सी उसमें ऑप्शन लगाना है तो पता होना चाहिए कि कोशिका के प्रकार क्या है।
तो कितने प्रकार की होती है, किसमें लगाएंगे हम? प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, ठीक है ना। तो सेल के आपके टू टाइप हैं, टू टाइप ऑफ सेल होती है। फर्स्ट होती है हमारी प्रोकैरियोटिक, जिसे हिंदी में हम अनडेवलप, अविकसित कोशिका या अनडेवलप सेल भी बोल सकते हैं। तो फर्स्ट सेल है हमारी प्रोकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक, प्रो, प्रो मतलब क्या होता है? प्रीवियस, सबसे पहले। प्रो का मतलब होता है प्रीवियस, प्रारंभिक। तो प्रो मतलब प्रीवियस, कैरी, कैरियो जो वर्ड होता है, कैरियो न्यूक्लियस के लिए वर्ड यूज किया जाता है। न्यूक्लियस को कैरियन भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कैरियन। तो सबसे पहले बनने वाला जो न्यूक्लियस है वो आपकी प्रोकैरियोटिक सेल में है, और वो न्यूक्लियस कैसा होता है? अनडेवलप। जैसे ये आपकी ऐसे सेल बनी और सेल में ये आपका ऐसा अनडेवलप टाइप में न्यूक्लियस जिसमें ये डीएनए सिंगल स्ट्रैंड का था, तो ये आपके प्रो न्यूक्लियस कहलाया। क्या कहलाया? प्रोकैरियन। प्रोकैरियन, प्रोकैरियन जिसमें होता है उसे क्या बोलते हैं? प्रोकैरियोटिक। कैरियन मतलब होता है न्यूक्लियस, और ऐसा न्यूक्लियस जो सबसे पहले बना है, जो अनडेवलप्ड टाइप में है, जिसके अंदर आपका जेनेटिक मटेरियल कम है, सिंगल स्ट्रैंड का है, तो वो आपका प्रीवियस न्यूक्लियस या प्रोकैरियन कहलाएगा। और प्रोकैरियन वाली सेल को हम प्रोकैरियोटिक सेल बोलेंगे। समझ में आया ना? या प्रारंभिक सेल बोलेंगे, प्रारंभिक कोशिका, अविकसित कोशिका, ठीक है, समझ में आया ना? तो एक होती है प्रोकैरियोटिक सेल, और इसके बाद कुछ समय बाद आपकी जो सेल बनी उसे हम बोलते हैं क्या? You, eukaryotic cell. You मतलब होता है डेवलप, you का मतलब डेवलप और कैरियो मतलब केंद्रक, कैरियन, केंद्रक को कैरियन या कैरियो वर्ड का मतलब होता है केंद्रक। तो डेवलप केंद्रक जिस कोशिका में है उस कोशिका को बोलेंगे हम यूकैरियोटिक कोशिका। समझ में आ गया ना? इसे हम हिंदी में बोल सकते हैं क्या? अविकसित कोशिका या प्रारंभिक कोशिका, और इसे हम बोल सकते हैं विकसित कोशिका। तो कोशिका कितने प्रकार की है? दो प्रकार की। कौन कौन सी? प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। ये भी यहाँ इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल ऐसा ही में यहाँ पूछ सकते हैं इसको। और ये भी पूछा जा सकता है कि प्रोकैरियोटिक कोशिका किसमें पाई जाती है, ऐसा भी आपका आ सकता है कि प्रोकैरियोटिक कोशिका, ये है आपकी प्रोकैरियोटिक या अविकसित कोशिका, प्रोकैरियोटिक सेल किसमें आपकी पाई जाती है? Which organ is present the prokaryotic cell? तो आंसर इसका क्या देंगे आप? बैक्टीरिया, वेरी गुड, ठीक है ना, ये है आपका बैक्टीरिया। और यदि बैक्टीरिया ऑप्शन नहीं मिला आपको, बैक्टीरिया नाम नहीं लिखा है, बैक्टीरिया जीवाणु नाम नहीं लिखा है, तो फिर आप क्या लिख सकते हैं इसमें? और दूसरा ऑप्शन क्या मिल सकता है आपको?
सिंगल सेल, सिंगल सेल, ठीक है ना, सिंगल सेल, सिंगल सेल भी आपका गड़बड़ जा सकता है। और क्या लिख सकते हैं हम बताइए? सिंगल सेल भी हो सकता है सही सही एक जगह, लेकिन एक जगह पर थोड़ा सा वो कंफ्यूज करेगा, क्योंकि मोनेरा के जो किंगडम, वो मोनेरा के जो मेंबर होते हैं अमीबा, पैरामीशियम, वो भी तो सिंगल सेल वाले होते हैं और उनकी सेल क्या होती है? यूकैरियोटिक होती है, ठीक है ना। तो यहाँ यदि आपका प्रोकैरियोटिक पूछ रहा है और ऑप्शन आपको क्या मिला है देखना, यहाँ आपका लिखा है आपका कैसा, सिंगल सेल बोले तो आपकी एकल सेल या यूनी, यूनी सेलुलर, यूनी सेलुलर, ऐसा यूनी सेलुलर। यहाँ लिखा है आपका बाई सेलुलर बोले तो द्विकोशिकीय, बाई सेलुलर, बाई सेलुलर, या कि आप लिख दिया यहाँ पर मल्टी सेलुलर और यहाँ आपका लिख दिया ऑल ऑफ दीज। तब तो आप किसमें ऑप्शन लगाएंगे? प्रोकैरियोटिक सेल किसमें पाई जाती हो? ये है आपके ऑप्शन, ये आपके ऑप्शन है, ठीक है ना, ये आपके ऑप्शन है, तो किसमें लगाएंगे? यूनी, तब तो ठीक है, तब तो यूनी ही लगेगा, ठीक है ना। लेकिन एक जगह मैं आपको और क्लियर करूंगी कि यहाँ आपका यूकैरियोटिक भी आपका ऑप्शन में मिल सकता है। अब आपको यहाँ पर जो लिखना है कि प्रोकैरियोटिक सेल किसमें पाई जाती है, तो बैक्टीरिया में, बैक्टीरिया लिख लिया। यूनी भी आपका हो सकता है, यदि आपका यूकैरियोटिक नहीं पूछ रहा है तो, तो यूनी भी हो सकता है। और तीसरा आपका हो सकता है क्या, मोनेरा, किंगडम मोनेरा, क्योंकि मोनेरा किंगडम के जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो पूरे बैक्टीरिया कहे जाते हैं, तो मोनेरा भी आपको ऑप्शन में मिल सकता है। मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगी, प्लांटी, इनमें से बताइए कि प्रोकैरियोटिक सेल किसमें है? मोनेरा में। मोनेरा ही आपके क्या होते हैं, पूरे बैक्टीरिया होते हैं, और बैक्टीरिया पूरे क्या होते हैं, यूनिसेलुलर हैं, ठीक है ना। तो यहाँ आप एग्जाम्पल लिखेंगे, एग्जाम्पल लिखेंगे यहाँ पर कि किसमें किसमें है आपका, ये हो गया यूनी लिख लिया आपने, यूनिसेलुलर लिख लिया, यहाँ आप मोनेरा लिख लिया आपने, मोनेरा, और यहाँ आप लिख लेंगे बैक्टीरिया। क्या लिख लेंगे? बैक्टीरिया। यहाँ बैक्टीरिया पूरा कर लेना आप लोग, बैक्टीरिया। इसका एग्जाम्पल यदि हम बोले कि यूकैरियोटिक सेल किसमें किसमें पाई जाती है, तो क्या लिखेंगे आप? एनिमल सेल। तो क्या प्लांट में आपकी कौन सी सेल है फिर? यूकैरियोटिक ही होगी ना। और फंगस में क्या होगी?
यूकैरियोटिक ही आएगी, उसका न्यूक्लियस डेवलप हो जाता है। कुछ आपके एक्सेप्शनली है ईस्ट वगैरह जो कि फंगस वगैरह में आते हैं, ठीक है ना, लेकिन उन, वो यूनिसेलुलर होने की वजह से उनको फिर बाद में यहाँ पर मोनेरा में आपका ये भेज दिया गया था। तो आपके फंगस मोस्टली आपका डेवलप हो चुका है, केंद्रक उसमें डेवलप हो गया है और मल्टी सेलुलर भी हो गया है वो, ठीक है ना। तो वो भी आपका किसमें आएगा, आपका यूकैरियोटिक में आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ ऑप्शन हम बता रहे हैं कि एग्जाम्पल में यदि आ गया कि you eukaryotic cell किसमें किसमें पाई जाती है, तो क्या क्या बताएंगे आप, एग्जाम्पल बताइए मुझे।
Animal cell, plant cell, uni and multi multi.
हाँ, Uni और मल्टी सेलुलर, ये आप लिखेंगे यूनी एंड मल्टी। बाई तो, बाई तो हम लिखते ही नहीं है, बाई तो हमें कहीं मिलता नहीं है, वो तो जबरदस्ती ऑप्शन बनाने के लिए हम कुछ भी लिख सकते हैं घुमाने के लिए, ठीक है ना। तो ये आपका यूनी और मल्टी, मल्टी सेलुलर लिखेंगे, uni and multi cellular organism. अब आप देखो कि यूनी यहाँ भी लिखा है और यूनी यहाँ भी लिखा है, लिखा है ना, लेकिन यहाँ का यूनी क्या है, बैक्टीरिया है, और यहाँ का यूनी क्या है, प्रोटिस्टा है। प्रोटिस्टा में बोले तो जैसे अमीबा, अमीबा है, जैसे कि पैरामीशियम, युगलीना, ठीक है ना, प्ला, प्लाज्मोडियम, ये सब आपके जो मेंबर होते हैं वो यूनिसेलुलर ही होते हैं। समझ में आ गया ना। तो दोनों में यूनी यूनी है, बस दोनों के यूनी यूनी में क्या है, डिफरेंस है। प्रोकैरियोटिक का यूनी बैक्टीरिया है और जबकि यूकैरियोटिक का जो यूनिसेलुलर है वो आपका अमीबा, पैरामीशियम, युगलीना, ये सब हैं जिनमें केंद्रक क्या होता है, डेवलप होता है, ठीक है ना। ओके, सो समझ में आया ना आज की क्लास?